हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Priti's Kitchen में। आज मैं लेकर आई हूँ पनीर का एक मज़ेदार डिश जो बहुत आसानी से बन जाएगा। घर में जो अवेलेबल रहता है मसाला उसी से बन जाएगा। चलिए बना लेते हैं। पैन गरम हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे ऑयल। ऑयल में डालेंगे छः सात लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक, हल्का सा इसे फ्राई करेंगे। इसके बाद डाल देंगे प्याज। हमने प्याज को मोटा मोटा काट लिया है, दो मीडियम साइज़ का प्याज है। हल्का सा इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद अब इसमें डाल देते हैं दो मीडियम साइज़ का टमाटर। टमाटर को भी हमने मोटा मोटा काट लिया है। अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब इसमें ऐड कर देते हैं स्वाद अनुसार नमक। हमने नमक थोड़ा सा डाला है, एक चम्मच करीब, बाद में भी यूज करेंगे। अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब इसमें डाल देते हैं हरा धनिया। हरा धनिया डालने से पनीर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यकीन मानिए, एक बार डालकर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। सारे चीज़ सॉफ्ट होने तक हम फ्राई कर लेंगे और अच्छे से इसका प्यूरी बना लेते हैं। अब चलते हैं, पैन में डालेंगे ऑयल। ऑयल डालने के बाद पनीर डाल देंगे, हल्का सा नमक डाल देंगे ताकि पनीर के अंदर नमक अच्छी तरह से मिल जाए। पनीर को तब तक फ्राई करेंगे जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो। ये देखिए पनीर अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे साइड कर देते हैं। अब चलते हैं पनीर का सब्जी बनाने के लिए। कढ़ाई में लेंगे रिफाइन ऑयल। हमने यहाँ पर लिया है दो बड़ी चम्मच और कुछ डालेंगे खड़े मसाले। हमने यहाँ पर लिया है दालचीनी, लौंग, इलायची, जावित्री और कुछ डाल देंगे जीरा। जीरा हल्का सा तड़कने के बाद अब इसमें एक चम्मच डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्च। सब्जी में कलर अच्छा आएगा। अब इसमें डाल देते हैं जो प्यूरी हमने बनाया था उसको भी डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर। सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद कवर करके रख देंगे धीमी आंच में पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। हमने बीच में चला लिया था।
और इसे कवर हटाकर इसी तरह हम भूनेंगे चार पाँच मिनट के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये देखिए, मसाला हम लोग का अच्छी तरह से भून गया है, तेल भी अच्छे से छोड़ चुका है। अब इसमें डाल देते हैं ग्रेवी के लिए पानी। ग्रेवी आप अपने पसंद से कर सकते हैं। ये देखिए, अब पानी डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। यकीन मानिए, इस तरह से सब्ज़ी बनाने से बहुत टेस्टी बनती है और बन भी जाती है झटपट। अब इसमें ऐड कर देते हैं पनीर, जो हमने पहले से फ्राई करके रखा था। अच्छी तरह से मसाला के साथ मिला लेते हैं। इसके बाद कवर करके धीमी आंच में रख देंगे चार से पाँच मिनट तक, ताकि पनीर और मसाला अच्छी तरह से पक जाए। ये देखिए, चार पाँच मिनट के बाद पनीर का सब्ज़ी बनके रेडी हो गया। इसमें कोई क्रीम नहीं, मलाई नहीं, कुछ भी नहीं। इस तरह से इजी तरीके से बनाइएगा।